अस्सलाम वालेकुम and welcome to Financial Freedom's weekend update. इसमें हम डिस्कस करेंगे जितने भी हमारे पास कमेंट्स आए हैं, जो जो टिकर्स हमारे पास आए हैं, जो जो स्टॉक्स हमें कमेंट्स में मेंशन किए गए हैं, उनको हम कोशिश करेंगे कि डिटेल में डिस्कस कर लें, डेली लेवल्स पे भी और वीकली लेवल्स पे भी। ऑर्डर में चलेंगे, जो कमेंट पहले आया है उसे पहले जो है वो डिस्कस करेंगे और इंशाल्लाह कोशिश होगी कि सारे जो कमेंट्स आए हैं उनको हम डिस्कस कर लें। और अगर जो है कुछ कुछ स्टॉक्स रह गए जिनकी पे हम वीडियो अपलोड नहीं कर सके, उन्हें हम जो है डिटेल एनालिसिस जो है वो अपने सोशल मीडिया पे इंशाल्लाह जो है वो अपडेट कर लेंगे, आप वहाँ से रिव्यू कर सकते हैं। सबसे पहला हमारे पास जो ज़ीशान साहब की तरफ से रिक्वेस्ट आई है, अटक रिफाइनरी है, NetSol है और TRG है। तो स्टार्ट करते हैं अटक रिफाइनरी से। अटक रिफाइनरी ने जो लास्ट सेशन हमारे पास 7.5% गेन के साथ क्लोज़ किया है, बारह रुपये पैंतीस पैसे का ये गेन बनता है। 168 पे ओपन हुआ था, 177.02 का हाई देखा और 167.60 का लो के बाद ये क्लोज़ हुआ है 177.02 पे। अटक रिफाइनरी ने एक अच्छा सेशन पोस्ट किया है। अटक रिफाइनरी जो है उसका एमएसीडी एक बाय है, लेकिन जो चैलेंजिंग सिचुएशन क्रिएट हो रही है वो आपकी आरएसआई के फ्रंट पे है, जहां पे ये ओवरबॉट पे चला गया है। तो इस पे हम जो है वो प्रॉफिट बुकिंग जो है वो रूल आउट नहीं कर सकते। अटक रिफाइनरी की जो डेली लेवल्स पे रेजिस्टेंस बनेगी वो एक सौ चौरासी रुपये पचहत्तर पैसे पे बनेगी और जब ATRL इसको क्रॉस करेगा एक सौ चौरासी रुपये पचहत्तर पैसे को, तो फिर ये टारगेट करेगा दो सौ एक रुपये बयालीस पैसे को। सपोर्ट साइड की अगर बात करें डेली चार्ट्स पे तो एक सौ बासठ रुपये बाईस पैसे पे आपकी सपोर्ट अवेलेबल है और उसके बाद one fifty eight point seven two पे आपकी सपोर्ट अवेलेबल है। तो one fifty eight point seven two से लेकर 162.22 ये चार रुपये का तकरीबन जोन बनता है, जहां पे अटक रिफाइनरी के पास एक अच्छी जो है वो सपोर्ट अवेलेबल है। अभी इसके जो है वो टेक्निकल्स जो हैं वो इंडिकेट करते हैं आपके एक बाय सिग्नल की तरफ, लेकिन जो आर एस आई सेवेंटी टू पे है उसमें जो है वो आप कह सकते हैं कि ये ओवर बॉट में भी ट्रेड होना शुरू हो जाएगा। तो जब भी ये आपको रेजिस्टेंस साइड पे मिले वहाँ आप इसे सेल करने की कोशिश करें और जब भी इसमें डिप आए, प्राइसेस डिक्रीज़ होना शुरू हों सपोर्ट साइड्स की तरफ, डिप से मेरी मुराद यह है कि सपोर्ट साइड की तरफ जब आपको ये मिले तो वहाँ पे आप इसकी परचेजिंग जो है वो कर सकते हैं। ATRL का अगर वीकली लेवल हम डिस्कस करें तो वीकली लेवल्स पे भी आपका एमएसीडी एक बाय सिग्नल जनरेट होना स्टार्ट हो गया है, वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हुए हैं वीक ऑन वीक बेसिस पे और एमएसीडी पे आपका एक बाय सिग्नल जनरेट हुआ है, आरएसआई 64 पे है, इस वजह से इसकी अपसाइड पोटेंशियल जो है वो मज़ीद इंक्रीज़ हो गया है। लेकिन इंपॉर्टेंट लेवल टू क्रॉस जो है वो 182.69 है, एक सौ बयासी रुपये जो है वो इंपॉर्टेंट लेवल है, इसे क्रॉस करना इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और क्योंकि ये आपका डेली चार्ट्स पे जो है ओवरबॉट की तरफ चला गया है तो वहाँ से इसमें कोई जो है थोड़ी बहुत हम प्रॉफिट बुकिंग भी देख सकेंगे। तो जब भी इसमें प्राइसेस डिक्रीज़ हों आप इसमें लॉन्ग ले सकते हैं।
और एक सौ बयासी रुपये जो है वो एक जो है थ्रेटनिंग लेवल है, ये क्रॉस करना बहुत इंपॉर्टेंट होगा, इसकी पहली रेजिस्टेंस है। एक सौ बयासी रुपये के बाद वीकली लेवल्स पे ये 200 के करीब चला जाएगा, 199.51 का ये लेवल बनता है। तो आप इसे डेली लेवल के साथ भी जो है वो कोऑर्डिनेट कर सकते हैं कि ये 200 का लेवल बनता है एक सौ बयासी रुपये का। वीकली लेवल पे पहली रेजिस्टेंस है और उसके बाद 200 की है। ये दोनों रेजिस्टेंस क्रॉस करने के बाद ये 245 को टारगेट कर सकता है। Yes you heard it right, ये 245 को टारगेट कर सकता है, लेकिन उसके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि पहले ये जो है 182 की रेजिस्टेंस और 199 की रेजिस्टेंस को क्रॉस करे। तो अगर 182 और 199 पे हम प्रॉफिट बुकिंग देख के दोबारा इसमें अपवर्ड मूव देखेंगे तो ये 244 की तरफ जो है चला जाएगा। सपोर्ट साइड की अगर वीकली टर्म्स में बात करें तो 167.03 की एक सपोर्ट अवेलेबल है और जो बहुत मेजर सपोर्ट आपकी अवेलेबल है वो 152 रुपीज़ पे अवेलेबल है ATRL की, जहाँ पे इसके पास एक बहुत बड़ा बाइंग इंटरेस्ट अवेलेबल है। तो ये एक अच्छा जो है अभी इसने परफॉर्मेंस दी है हमारे पास। वीक इसने तकरीबन जो है साढ़े सत्रह रुपये जो है प्रॉफिट के साथ क्लोज किया है, ten point nine four percent का ये जो है गेन बनता है वीकली बेसिस पे। जैसे मैंने मेंशन किया कि वॉल्यूम्स भी इसके इंक्रीज़ हुए हैं पिछले वीक में अगर हम देखें और उसका कंपैरिजन करें उससे प्रोसीडिंग वीक में, तो एक अच्छा वॉल्यूम इसने जनरेट किया है। इस वजह से इसमें अपसाइड पोटेंशियल अवेलेबल है। लेकिन जो प्रॉफिट बुकिंग है, जो रेजिस्टेंस एरियाज़ हैं जहाँ पे हम इसमें प्राइस रिजेक्शन देख सकते हैं, वो 182 का है और 200 का लेवल है। इससे ऊपर फिर जब ये निकलेगा तभी ये 245 के लेवल को क्रॉस करेगा। और सपोर्ट एरियाज बहुत इंपॉर्टेंट है इसके, ये आपने जहन में रखने हैं। 167 और 152 का जो लेवल है यहाँ पे इसके पास बड़ा बाइंग इंटरेस्ट अवेलेबल है और ये अगर इसमें कोई हम प्रॉफिट बुकिंग देखेंगे तो ये लेवल्स इसको यहाँ से दोबारा ऊपर की तरफ जो है वो पुश करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक जो है हमारा NetSol है। NetSol टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन से बिलोंग करता है और अगर हम देखें लास्ट ईयर में एक साल से जो है टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन ने सबसे ज़्यादा अच्छे गेन्स पोस्ट किए हैं हमारे पास। लास्ट सेशन भी जो है NetSol ने अपर लॉक के साथ क्लोज किया, 7.50% का हमने गेन देखा, नौ रुपये पचास पैसे का ओपन हुआ था एक सौ बत्तीस रुपये पैंतालीस पैसे पे, एक सौ छत्तीस रुपये चौंतीस पैसे का इसने हाई देखा और वहीं पे ये क्लोज हुआ, लो देखा था एक सौ बत्तीस रुपये एक पैसे का। अभी इसकी सिचुएशन ये है कि ये एक्सट्रीमली ओवर बॉट की सिचुएशन में है, इसका आर एस आई नाइन्टी पे है जो बहुत थ्रेटनिंग लेवल है और यहाँ से हम इसमें जो है प्रॉफिट बुकिंग देख सकते हैं। अगर हम इसमें जो है मज़ीद अपवर्ड मूव देखेंगे, प्रॉफिट बुकिंग के बाद अगर हम इसमें अपवर्ड मूव देखते हैं तो वो इसके लिए बहुत अच्छी होगी और ये टारगेट करेगा 146 के लेवल को, बहुत अच्छा लेवल वो बनता है। लेकिन क्योंकि इसका आर एस आई नाइन्टी पे चला गया है तो इस लेवल पे 136 के लेवल पे I myself won't buy this, rather I will wait for a dip. इसमें करेक्शन आए तो फिर उसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी जो है वो जनरेट होगी। इतने हाई लेवल पे किसी भी स्टॉक्स को आप जो है परचेज़ करना वो कोई अच्छी ऑप्शन नहीं हो सकती। इस वजह से इसमें अगर कोई प्राइसेस हम उसमें जो है थोड़ी सी करेक्शन देखेंगे तो फिर ही इसमें जो है मज़ीद अपसाइड पोटेंशियल देखा जा सकता है। अदरवाइज़ ये हाईली ओवरबॉट की सिचुएशन में है और इसमें कोई किसी भी वक्त जो है हम डिप हो सकता है विटनेस करें। 146.6 का लेवल आल्दो इसके लिए अभी भी ओपन है और उससे ऊपर एक एक सौ छप्पन और एक सौ बासठ का लेवल भी ओपन होता है, लेकिन क्योंकि ये हाईली ओवरबॉट की सिचुएशन इसमें जनरेट हो गई है तो इसमें एज ऑफ now कोई भी लॉन्ग पोजीशन लेना जो है वो बड़ा डेंजरस हो सकता है। अगर आप लेते हैं तो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ इसमें जो है वो ट्रेड करें। सपोर्ट साइड जो है इसकी बनती है एक सौ अट्ठाईस रुपये की और एक सौ बीस रुपये की, ये दोनों अच्छी सपोर्ट लेवल्स हैं इसके डेली चार्ट्स पे। और अगर इसमें कोई डिप आएगी तो यहाँ से इसमें दोबारा बाइंग जो है करना वो बहुत ज़्यादा जो है आप कह सकते हैं कि दानिशमंदाना फैसला होगा। लेकिन अभी ये 90 के आर एस आई पे I myself won't buy a stock. Weekly basis पे बात करें तो वीकली बेसिस पे भी NetSol का बाय सिग्नल इंटैक्ट है। आर एस आई अगेन 83 पे चला गया है, बहुत ज़्यादा ओवरबॉट की सिचुएशन है। और लास्ट एक वीक में अगर हम इसके गेन्स की बात करें तो इसने तकरीबन 43% का गेन दिया है, 42.88% का गेन, बहुत अच्छा गेन है। चालीस रुपये नब्बे पैसे का ये गेन बनता है। छियानवे रुपये पे ओपन हुआ था और एक सौ छत्तीस रुपये चौंतीस पैसे का इसने हाई देखा है और वहीं पे क्लोज हुआ है, तो अच्छा गेन पोस्ट किया है। लेकिन क्योंकि इसका आर एस आई बहुत ज़्यादा चला गया है तो अब अगर आपके पास इसकी पोजीशंस हैं, इसकी होल्डिंग्स हैं, तो जब भी ये आपको अप साइड पे मिले इसको जो है आप जो है सेल करके इसमें प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। हाउएवर अगर रेजिस्टेंस की बात करें हम वीकली बेसिस पे तो 155 का लेवल बनता है जहां इसकी वीकली रेजिस्टेंस है, और उसके बाद 176.93 का लेवल बनता है। ये दो रेजिस्टेंस इसके लिए अवेलेबल हैं। सपोर्ट साइड की बात करें तो नाइन्टी सिक्स रुपीज़ सिक्स पैसा की इसके पास सपोर्ट अवेलेबल है और उससे नीचे 83.27 की सपोर्ट अवेलेबल है। तो ये दोनों बड़ी अच्छी सपोर्ट्स भी अवेलेबल हैं और अप साइड रेजिस्टेंस जो है एक सौ पचपन रुपये की, उसे टारगेट करने के लिए ज़रूरी है कि इसमें थोड़ी सी करेक्शन आए, इसमें प्राइस रिजेक्शन आए, हम प्रॉफिट बुक्स होते देखें और तभी ये जो है अपनी अपवर्ड मूव जो है उसको सस्टेन कर सकेगा। अदरवाइज़ इसका जो बबल क्रिएट हो रहा है NetSol का वो बर्स्ट होगा और वो बर्स्ट जब होगा और अगर आपने इस लेवल पे बाइंग की हुई होगी 136 के लेवल पे तो हो सकता है आप स्टक हो जाएं। तो बेहतर यही है कि इसमें जब प्राइसेस जो है वो नीचे आना स्टार्ट हों तब आप ख़रीदें। अच्छी स्ट्रेटजी ये होती है कि जब भी आपकी एवरेज प्राइस जो डेली एवरेज प्राइस चल रही होती है उससे अगर आपको नीचे मिलता है, अगर आप खुद को इस पे इस सिचुएशन में जो है वो आप खुद को रोक नहीं पा रहे और आपको fear of missing out push कर रहा है कि आप लॉन्ग पोजीशन लें, तो जब भी एवरेज प्राइस के करीब प्राइसेस आना शुरू हों, डेली एवरेज प्राइस के करीब, तो वहाँ से आप इसमें बाइंग करें। अदरवाइज़ कोई भी लॉन्ग होल्डिंग इसमें लेने से पहले I would highly encourage you कि इसमें डिप का वेट करें, प्राइसेस थोड़ी सी नीचे आ जाएं तभी इसमें जो है वो बाइंग करें। अदरवाइज़ हो सकता है कि ये बबल जो है NetSol का ये बर्स्ट हो और आपको उसमें संभलने का मौका ना मिले। इसलिए बहुत एहतियात के साथ ओवरबॉट जो होता है आपका स्टॉक उसे ट्रेड करने के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस की ज़रूरत होती है। NetSol के बाद जो बहुत ज़्यादा हम डिस्कस कर रहे होते हैं अपने वीकली अपडेट्स में वो TRG है। TRG बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट होती है।
TRG की अगर हम सिचुएशन देखें तो TRG ओपन हुआ था फ्राइडे को 77.99 पे, 77.99 पे ओपन हुआ, 79.19 का इसने हाई देखा, 74.70 का लो देखने के बाद 75.03 पे ये क्लोज हुआ है। दो रुपये छियासठ पैसे का इसने लॉस देखा, 3.42% का ये परसेंटेज टर्म्स में लॉस बनता है। TRG का अभी जो RSI है वो 70 पे है। MACD का एक जो बाय सिग्नल इसके पास था वो इंटैक्ट है, लेकिन अगर हम देखें तो हिस्टोग्राम्स जो इसकी अप साइड पे पोटेंशियल की थी उन्होंने स्ट्रेंथ लूज़ करना स्टार्ट कर दिया और RSI भी जो है वो फ्लैट होना स्टार्ट हो गया है, जो इंडिकेट करता है कि इसमें हम प्रॉफिट बुकिंग जो है वो देख सकते हैं। रेजिस्टेंस की बात करें तो बयासी रुपये पचास पैसे इसकी रेजिस्टेंस है और अगर इसे ये क्रॉस कर लेता है तो ये पचानवे रुपये बत्तीस पैसे को ओपन करेगा। सपोर्ट साइड की अगर बात करें NetSol की तो इकहत्तर रुपये बासठ पैसे पे आपकी सपोर्ट अवेलेबल है और उसके बाद पैंसठ रुपये नब्बे पैसे की सपोर्ट अवेलेबल है। तो rather than jumping into this one आपको जो है सपोर्ट साइड पे जब आपको मिले और अच्छी सपोर्ट वो होगी जब इसका RSI थोड़ा नीचे आ जाए। सत्तर पे RSI बहुत ज़्यादा ओवर बॉट तो नहीं है, लेकिन स्टिल एक ओवर बॉट टेरिटरी है और ये बहुत ज़्यादा रैली कर चुका है। इस वजह से हाईली रिकमेंडेड है कि इसमें डिप का, इसमें भी डिप का वेट किया जाए और प्राइसेस जब नीचे आ जाएं तब आप बाइंग करें। रीज़न बीइंग कि जो बबल बहुत ज़्यादा क्रिएट हो चुका है TRG का, वो कब बर्स्ट करेगा we never know. TRG को अगर वीकली बेसिस पे देखें तो हमने वी, इस वीक में देखा है कि TRG की प्राइसेस कुछ रिजेक्ट होना स्टार्ट हुई हैं। आल्दो वीक क्लोज किया है इसने दो रुपये छियालीस पैसे के गेन के साथ, three point three nine percent का गेन बनता है, लेकिन इसकी प्राइसेस रिजेक्ट हुई हैं। MACD पे इसका जो है वो बाय सिग्नल अभी भी इंटैक्ट है वीकली बेसिस पे और यहाँ भी आपका RSI 73 पे है जो ओवरबॉट सिचुएशन की तरफ इंडिकेट करता है। रेजिस्टेंस की अगर बात करें तो अठहत्तर रुपये सत्तर पैसे पे रेजिस्टेंस अवेलेबल है और उसके बाद नाइन्टी टू रुपीज़ पे आपकी रेजिस्टेंस अवेलेबल है TRG की। सपोर्ट साइड की अगर बात करें तो 65.53 पे सपोर्ट है, उसके बाद 60.36 पे आपकी सपोर्ट है और जो बहुत बड़ा TRG का बाइंग इंटरेस्ट अवेलेबल है वो 53.30 पे है। इस वजह से आपने सपोर्ट के करीब इसको बाय करना है। That is a very simple strategy that you buy on support levels and you sell on your resistance levels. बहुत सिंपल है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और जब भी स्टॉक ओवर बॉट सिचुएशन में जो है उस टेरिटरी में ट्रेड होता है तो उसमें अगर आप लॉन्ग पोजीशन लेते हैं तो I always highly recommend you कि उसमें स्टॉप लॉस जो है आपका बहुत स्ट्रिक्ट होना चाहिए ताकि आपके कैश फ्लोज हर्ट ना हो। अगर आपको वो नीचे मिले तब आपके पास उसको बाय करने के लिए आपके पास सफिशिएंट कैश अवेलेबल हो। तो I hope कि ये जो ब्रीफ अपडेट है आपकी इन तीनों स्टॉक्स की वो आपके पास जो है वो आपको हेल्पफुल रहेगी नेक्स्ट वीक में ट्रेडिंग करने के लिए। टू समिट समिट ऑल अगर हम इन तीनों को देखें, Attock Refinery को, NetSol को और TRG को, तो ये अभी अपने ओवरबॉट टेरिटरी में मूव कर रहे हैं, जहाँ से जहाँ पे एक रिस्क अवेलेबल होता है कि इन पे प्रॉफिट बुकिंग आएगी और वो प्रॉफिट बुकिंग जो है उसको आप अपॉर्चुनिटी कंसिडर कर सकते हैं नई लॉन्ग्स बनाने के लिए। लेकिन कोई भी स्टॉक ऑल टाइम हाई पे 52 वीक हाई पे परचेज़ करना जो है वो बहुत अच्छी जो है डिसीजन नहीं होता। इसलिए आप कोशिश करें कि जब भी ये आपको इन इन स्टॉक्स में प्राइसेस नीचे थोड़ी मिलें तब आप इनमें लॉन्ग बनाएं। और अगर आपने ऑलरेडी इसमें आपकी पोजीशंस हैं और अगर आप प्रॉफिट बुक करके मार्केट से निकलना नहीं चाहते तो उसके लिए अच्छी स्ट्रेटजी ये होगी कि आप इसका एक स्टॉप लॉस अच्छा लगा दें, ताकि आपके ऑलरेडी आप जो गेन्स ले चुके हैं वो कोई भी अगर प्राइस रिजेक्शन आती है तो उस सूरत में वो सेफ हो जाएं। सो स्टे ट्यून्ड, इंशाल्लाह बाकी कमेंट्स जो हैं वो भी इसी हवाले से हम अपडेट कर देंगे, वो स्टॉक्स भी अपडेट कर देंगे। जिस हवाले जिस तरतीब से हमें कमेंट्स आए हैं उसी तरतीब से इंशाल्लाह सारे जो है वो अपडेट कर देंगे। सो स्टे ट्यून्ड, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर लें ताकि अपडेट आपको टाइमली मैनर में मिल जाए। Thank you very much.